शिक्षकों को आपने परेशान किया तो आपकी खैर नहीं। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. KK Pathak अक्सर शिक्षकों के लिए फरमान जारी करते हैं और शिक्षक उनके फरमान से नाराज भी नजर आते हैं, लेकिन इस बार KK Pathak का बेहद अलग रूप देखने को मिला है। KK Pathak इस बार शिक्षकों के साथ नजर आए और शिक्षकों के लिए आवाज उठाते हुए भी नजर आए। दरअसल आपको बता दें कि bihar शिक्षा विभाग के एसीएस KK Pathak इन दिनों bihar के अलग-अलग जिलों में जा रहे हैं, स्कूलों का निरीक्षण कर रहे हैं। निरीक्षण करने के दौरान KK Pathak ने अधिकारियों को ये साफ-साफ आदेश दे दिया है कि अगर उनके शिक्षकों को किसी ने किसी तरीके से परेशान किया तो उनकी खैर नहीं, उन्हें नाप दिया जाएगा। आपको ये भी बता दें कि KK Pathak को लेकर एक तरफ जहां सरकार के कई लोग भी नाराज हैं, कई शिक्षक संघ भी नाराज हैं, लेकिन शिक्षक संघ के नाराज होने, सरकार के नाराज होने से KK Pathak को ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ता हुआ नजर आ रहा है। KK Pathak अपने काम को कर रहे हैं और इस बार तो KK Pathak का ये अलग रूप देखकर सब कोई चौंक भी रहा है। चेकदार शर्ट और पिंक कलर की टाई में नालंदा जिले के दौरे पर पहुंचे KK Pathak पूरी तरीके से एक्शन में नजर आए। एक तरफ जहां जिला शिक्षा विभाग के सभी पदाधिकारियों के साथ बैठक की, उसके बाद उन्होंने जो स्पष्ट निर्देश दिया है उसके बहुत गंभीर मायने निकलकर सामने आ रहे हैं। KK Pathak के कुछ ऐसे निर्देश हैं जिसमें ये साफ पता चलता है कि शिक्षा विभाग के अंदर चल रहे खेल का पता उन्हें चल चुका है। KK Pathak को ये बात पता लग गई है कि विभाग की ओर से बेवजह शिक्षकों को परेशान किया जाता है। KK Pathak ने नालंदा में जो आदेश शिक्षा विभाग के अधिकारियों को दिया वो पूरे bihar के शिक्षा विभाग के अधिकारियों के लिए है। KK Pathak ने साफ कर दिया है कि यदि उनके आदेश का पालन नहीं होता है तो जिला के शिक्षा विभाग के पदाधिकारी नाप दिए जाएंगे। शिक्षा विभाग के एसीएस KK Pathak ने शुक्रवार को नालंदा पहुंचने के बाद सभी अधिकारियों को तलब किया। उन्होंने राजगीर सर्किट हाउस में उन अधिकारियों के साथ बैठक की। KK Pathak ने साफ कह दिया है कोई भी अधिकारी बेवजह बिना किसी कारण किसी शिक्षक को परेशान नहीं करेगा। है कि नियोजित शिक्षक सहित जितने भी बीपीएससी से बहाल प्रथम और दूसरे चरण के शिक्षक हैं, सभी शिक्षकों का वेतन समय पर मिले, इसे सुनिश्चित किया जाए। KK Pathak ने कहा है कि शिक्षकों को जो भी विभाग का काम बचा हुआ है अब उसे पूरा कर लेना चाहिए, बाद में किसी तरह की बात नहीं सुनी जाएगी। KK Pathak पूरी तरह से शिक्षकों के पक्ष में नजर आए। तो आप देख सकते हैं कि KK Pathak को लेकर शिक्षक भले ही नाराज होते हों, लेकिन इस बार शिक्षक लोग काफी ज्यादा खुश होंगे, क्योंकि KK Pathak ने साफ-साफ कह दिया है कि अगर कोई भी अधिकारी उनके शिक्षकों को परेशान करेगा तो उन्हें KK Pathak छोड़ेंगे नहीं। अब देखना होगा कि इस पर शिक्षकों की क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आती है। उससे पहले आपका क्या कुछ कहना है KK Pathak के इस नए फरमान को लेकर हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।